दोस्तों नमस्कार, जय श्री कृष्णा, जय श्री राधे। दोस्तों आज हम बात करेंगे 16 अगस्त और 17 अगस्त दो दिन के लव राशि फल के बारे में। आपकी लव लाइफ, आपकी मैरिड लाइफ, आपकी रिलेशनशिप की स्थिति दोनों दिन किस प्रकार की रहेगी, आइए जानते हैं। दोस्तों आपका लव राशिफल शुरू करें उससे पूर्व आपको बता दें, हमारा लव राशिफल चंद्र राशि यानी मून साइन के अनुसार होता है, उसी के अनुसार इस लव राशिफल को देखें। बस उन्हें अगर आपको चंद्र राशि यानी मून साइन पता नहीं है तब आप इसे नाम राशि के अनुसार भी देख व सुन सकते हैं। दोनों दिन चंद्रमा धनु राशि के रहेंगे। मूल नक्षत्र और पूर्वाषाढ़ा नक्षत्र का प्रभाव रहेगा। केतु और शुक्र के प्रभाव से प्रभावित रहेंगे चंद्रमा। किस प्रकार की स्थिति आपके लिए निर्मित करेंगे चंद्रमा, आइए जानते हैं। बात करेंगे लव राशिफल की। 16 अगस्त और 17 अगस्त किस प्रकार का रहेगा, ये जानने से पहले ये जान लीजिए कि 16 और 17 अगस्त को दोनों दिन आप कौन से उपाय कर सकते हैं जिससे आपका दिन बहुत बेहतर रहे। तो एक छोटा सा उपाय कर लीजिएगा। उपाय क्या करना है, आपको बेलपत्र लेना है और बेलपत्र पर आपको थोड़ा सा भोजपत्र आपको पीस करके बेलपत्र पर डाल करके और उसके ऊपर शहद डाल करके भोजपत्र के ऊपर शिवलिंग पर चढ़ाइए और अपनी कोई बड़ी इच्छा बता दीजिए महादेव को कि ये बड़ी इच्छा है, लेकिन ये इच्छा मेरी किसी का बुरा नहीं चाहते हैं, हमारा अच्छा हो जाए, कोई अपने लिए कुछ मांग रहे हैं तो बेशक ये उपाय कर लीजिए और बहुत अच्छा रिजल्ट भी आपके सामने आएगा और बहुत ज़्यादा आप उस जो चीज़ मांगेंगे उसमें सफल रहेंगे। बहुत जल्दी शीघ्र आपकी मनोकामना पूरी हो जाएगी। अब आगे बढ़ते हैं और जानकारी देते हैं आज के लव राशि फल के बारे में। सबसे पहले बात करेंगे राशियों के क्रम में। सबसे पहली राशि मेष राशि के बारे में। देखिए मेष राशि वालों, अगर आप सिंगल हैं तो दोनों दिन स्थितियां आपके लिए बदलती हुई नजर आ रही हैं। 16 अगस्त को हो सकता है कि आपको उतना ज़्यादा लोग अटेंशन ना दें, लेकिन 16 अगस्त के शाम से कोई व्यक्ति आपसे बात करना शुरू करेगा, रात भर बात करेगा और अगले दिन वो आपसे मिलने आ सकता है या मुलाकात हो सकती है। लव लाइफ में पार्टनर बहुत ज़्यादा आपको प्यार देगा, खास करके 17 अगस्त आपके लिए बहुत ज़्यादा रोमांटिक रहने वाला है। पार्टनर आपको बहुत ज़्यादा प्यार और रोमांस से भरपूर दिन बनाएगा। और यहाँ पर स्थिति ये भी बन रही है कि अगर आप नो कॉन्टैक्ट में हैं तो फिर से पैचअप हो सकता है, फिर से आपका रियूनियन हो सकता है। बहुत ही शुभ स्थितियां बन रही हैं। मैरिड लाइफ में दोनों दिन बहुत ज़्यादा खुशखबरी को दिखाते हैं, कोई बड़ी खुशखबरी मिल सकती है और आपकी लाइफ में कोई बहुत बड़ी खुशखबरी आए, उससे आपके पार्टनर की खुशी दुगनी हो जाए तो बहुत बड़ी खुशखबरी ही होगी। एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में आपके फैमिली को पता चल सकता है कि आपका अफेयर है, उस चीज़ से भी प्रॉब्लम आप दोनों के बीच में हो सकती है।
अब बात कर लेते हैं वृषभ राशि वालों की। वृषभ राशि वालों, अगर आप सिंगल हैं तो दोनों दिन की स्थिति आपके लिए ख़राब है। कोई व्यक्ति, जो व्यक्ति आपको इम्प्रेस कर रहा है, जो व्यक्ति जिसे आप पसंद हैं, वो कहीं ना कहीं कोई ना कोई ऐसा व्यक्ति होगा जो डबल गेम खेल रहा होगा, जो किसी और के साथ रिलेशनशिप में होगा और आपको भी इम्प्रेस कर रहा है। अगर आपको धनु राशि का कोई व्यक्ति मिलता है या फिर आपको कोई पसंद है तो उस व्यक्ति के पीछे मत जाइए, वो आपको डबल क्रॉस करेगा, चीट करेगा, वो आपके लायक नहीं है। आज के दिन या दोनों दिन तो नहीं है। लव लाइफ में पार्टनर आपकी बहुत तारीफ करेगा, लेकिन तारीफ तारीफ में उसकी जबान फिसलेगी और कुछ ना कुछ ऐसा बोल देगा जो आपको बहुत बुरा लगेगा। और इससे आज का दिन, वैसे तो खास करके 16 अगस्त का दिन जो है दोपहर के 2 बजे तक बहुत ज़्यादा ख़राब है, उसके बाद में थोड़ा ठीक रहेगा, लेकिन 17 अगस्त की स्थिति ज़्यादा ख़राब मुझे दिखाई पड़ रही है। और 17 अगस्त के शाम के बाद में स्थितियां इतनी ख़राब हो सकती हैं कि आपके पार्टनर से आपका बात करने का मन ना करे, ब्लॉक कर दें आप। नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में स्थिति वैसे तो सामान्य रहेगी दोनों दिन, लेकिन अगर आप बातचीत का प्रयास कर रहे हैं, बातचीत करने की कोशिश करते हैं, तो 17 अगस्त के शाम के 5 बजे वो बातचीत कर लेंगे आपसे और थोड़ा सा अच्छी बातचीत हो जाएगी। मैरिड लाइफ में मन अशांत रहेगा, पार्टनर की कुछ बातें आपको टॉर्चर लग सकती हैं और एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में अत्यधिक खर्चे करवाएगा आपका पार्टनर आपके, ये स्थिति है। अब बात कर लेते हैं मिथुन राशि वालों की। मिथुन राशि वालों, अगर आप सिंगल हैं तो आपका दिन सामान्य है। लव लाइफ में पार्टनर अचानक से बहुत ज़्यादा आप पर भड़क जाएगा। 16 अगस्त तो फिर भी ठीक निकलेगा, 17 अगस्त को कुछ ज़्यादा ही वो भड़क रहा भड़क रहा है या ओवर रिएक्ट कर रहा है, आपको ऐसा लगेगा। उसको उसको ओवर रिएक्ट करते करते देख करके आपको ऐसा लगेगा कि अब इसके साथ ना रहा जाए तो बेहतर है। तो हो सकता है कि आप दोनों का ब्रेकअप हो जाए 17 अगस्त को शाम के वक्त तक। नो कांटेक्ट में स्थिति खराब रहेगी। मैरिड लाइफ में आपके पार्टनर से आपको बहुत ज़्यादा प्यार मिलेगा, दोनों दिन अच्छे रहेंगे। एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में दूर की यात्रा ना करें और अगर दूर एक दूसरे के साथ दूर दूर हैं, लॉन्ग डिस्टेंस रिलेशनशिप है, तो ना मिलें, एक दूसरे के साथ ना रहें, वही बेहतर है। ये स्थिति है। अब बात कर लेते हैं कर्क राशि वालों की। कर्क राशि वालों, अगर आप सिंगल हैं तो 16 अगस्त के दिन आप किसी व्यक्ति को इम्प्रेस करेंगे तो आपसे इम्प्रेस हो जाएगा। 17 अगस्त को कोई व्यक्ति आपसे इम्प्रेस हो सकता है बिना कुछ किए, या आपके साथ फ्लर्ट कर सकता है। तो आपको कोई ना कोई व्यक्ति मिलेगा जो आपको डायरेक्ट आई लव यू बोल देगा। और लव लाइफ में पार्टनर आपको कितना भी प्यार करे, कितनी भी केयर करे, आपको उसका प्यार समझ नहीं आएगा, नज़र नहीं आएगा। थोड़ा सा रूड बिहेव अगर वो कर देगा तो आपको गुस्सा आ जाएगा इन चीज़ों पे। तो लव लाइफ की स्थिति अच्छी नहीं दिखाई पड़ती है। दोनों दिन की स्थितियां कई बार रोमांस की वजह से झगड़े की स्थिति भी दिखाई पड़ रही है और रोमांटिक बातें आपको पसंद नहीं आए, ऐसा पहली बार होगा तो आपके पार्टनर को भी अजीब लगेगा और वो आप पर आरोप लगा सकते हैं, खास करके 17 अगस्त को। नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में मतभेद रहेंगे, झगड़े हो सकते हैं और मैरिड लाइफ में थर्ड पार्टी प्रॉब्लम से दोनों दिन परेशान रहेंगे। हालांकि आपके लिए 17 अगस्त के शाम से चीज़ें ठीक होने लगेंगी। एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में पार्टनर आज आपके साथ में दुर्व्यवहार करेगा और आपके लिए क्या-क्या किया है उस चीज़ को बार-बार गिनाने बैठेगा, तो इससे आपका बहुत ज़्यादा मूड ख़राब हो सकता है। ये स्थिति है। अब बात कर लेते हैं सिंह राशि वालों की। सिंह राशि वालों, अगर आप सिंगल हैं तो मतभेद रहेंगे लोगों से, लेकिन कोई ना कोई व्यक्ति आपको 17 अगस्त को पसंद आ सकता है। उसके साथ बहुत ज़्यादा चर्चे होंगे, खर्चे होंगे और स्थितियां बहुत आगे बन सकती हैं। लव लाइफ में पार्टनर बहुत रोमांस के मूड में दिखेगा, बहुत ज़्यादा रोमांटिक बातें करेगा और जिससे आप दोनों के बीच में बहुत कुछ आगे बढ़ सकता है। आज के दिन डेट पर जा सकते हैं। नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन में फिर से पैचअप दिखाई पड़ता है। मैरिड लाइफ में 17 अगस्त के शाम से झगड़े होने स्टार्ट हो सकते हैं। आपके पार्टनर आपके बिहेवियर को बहुत गलत बताने लगे, ऐसा हो सकता है। और जब कोई बिहेवियर आपका सही हो तब भी तो आपका फिर उस चीज़ को सुनकर के मूड खराब हो और उससे बिहेवियर आपका खराब हो। एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में दिन सामान्य है। अब बात कर लेते हैं कन्या राशि वालों की। कन्या राशि वालों, अगर आप सिंगल हैं तो किसी के लिए अत्यधिक इमोशनल हो जाना आम होगा और किसी के प्यार में आप पड़ सकते हैं। कोई आपके प्यार में पड़े ये बहुत बड़ी बात होगी। और 17 अगस्त को ऐसा देखा जा सकता है कि कोई आपके लिए बहुत प्यार दिखा रहा है और 17 अगस्त की रात भर उससे बात हो रही है आपकी। लव लाइफ बहुत अच्छी स्थिति को दिखाती है, दोनों दिन बहुत सुंदर हैं और आपके पार्टनर आपकी हर बात मानेंगे, हर जिद मानेंगे, इतना प्यार देंगे। नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन में स्थिति सामान्य है। मैरिड लाइफ में आप अपने रिश्ते को बचाने का जितना भी प्रयास करेंगे उतना ज़्यादा खराब होता चला जाएगा। स्थितियां बच्चों की वजह से बहुत ज़्यादा खराब हो सकती हैं। अगर बच्चा नहीं हुआ है तो बच्चों की वजह से खराब हो सकती हैं और संतान हो चुकी है, बड़ी हो चुकी है तो उसकी वजह से हो सकता है कुछ चीज़ें ठीक भी हों। एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में दिक्कत है और दिक्कत इतनी बड़ी है कि आप संभाल नहीं पाएंगे, ब्रेकअप ही हो जाएगा, ये स्थिति है। अब बात कर लेते हैं तुला राशि वालों की। तुला राशि वालों सिंगल हैं तो मत, मन भेद रहेगा, लोगों के साथ में झगड़े वाद विवाद हो जाएंगे तो लोगों से दोस्ती भी नहीं हो पाएगी और अगर किसी के साथ वन साइड लव या दोस्ती है तो वहाँ पर भी प्रॉब्लम हो सकती है।
नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन में और लव लाइफ में स्थिति सुधार, सुधार लेती हुई दिखाई देगी, सुधर सकती है। लव लाइफ में स्थिति ये भी बन रही है कि आपके पार्टनर अगर किसी गलतफहमी में फंस गए थे, कोई गलतफहमी बन गई तो वो चीज़ें ठीक होने वाली हैं। मैरिड लाइफ में बहुत सारी स्थितियां बेहतर होंगी और एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में आपके पार्टनर आपकी बहुत केयर करेंगे, बहुत ज़्यादा आपको प्यार देंगे, ये स्थिति है। अब बात कर लेते हैं वृश्चिक राशि वालों की। वृश्चिक राशि वालों, अगर आप सिंगल हैं तो लोग आपसे दोस्ती करना चाहेंगे और 17 अगस्त को आपकी किसी के साथ बहुत गहरी दोस्ती हो सकती है। लव लाइफ में अगर पार्टनर मेष राशि का है तो बहुत झगड़े हो सकते हैं, बाकी किसी और राशि का है तो दिक्कत नहीं होगी, और मिथुन राशि का है तो मुलाकात हो सकती है। नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन में स्थिति सामान्य है। मैरिड लाइफ में थर्ड पार्टी प्रॉब्लम खत्म होगी, रिश्ता बेहतर बनेगा और बहुत सारी गलतफहमियां भी खत्म होंगी, खास करके 17 अगस्त की रात तक स्थितियां बहुत बेहतर हो जाएंगी। एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में दिन सामान्य है। अब बात कर लेते हैं धनु राशि वालों की। धनु राशि वालों, अगर आप सिंगल हैं तो आप इस चीज़ का विशेष ध्यान दीजिएगा कि आज कोई कर्क राशि का व्यक्ति आपको बहुत पसंद आ सकता है, लेकिन वो पसंद आ जाएगा, लेकिन झगड़े विवाद उसके साथ में होंगे और आपको लगेगा वो व्यक्ति सही है, लेकिन वो सही नहीं होगा आपके लिए। अगर कोई आपसे वृषभ राशि का व्यक्ति फ्लर्ट कर रहा है या पसंद कर रहा है या आपको प्रपोज करता है तो आपके लिए बहुत अच्छा है, ऐसा रिश्ता जरूर अपना सकते हैं। आपके लिए नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन में और लव लाइफ में स्थिति बहुत ज़्यादा बदलाव लेती हुई दिखाई दे रही है। यहाँ पर बहुत सारी बहुत सारी स्थितियाँ बदलेंगी। आपके पार्टनर आप पर फिर से भरोसा करेंगे और फिर से पैचअप की उम्मीद जो आपकी है वो पूरी होगी। लेकिन मैरिड लाइफ में आपके पार्टनर आज पुराने विवाद को लेकर के वो बैठ सकते हैं। किसी गलती के लिए आपको माफ़ तो कर दिया था, लेकिन वो बात उनके दिमाग में अभी भी है। ऐसी बातें करेंगे, वो आपसे नाराज़ हैं और वो गलती दोबारा ना दोहराने की अपील करेंगे, बार बार बात करेंगे। थोड़ा सा आपको टॉर्चर लग सकता है, लेकिन उनका दिल जो होगा वही वो बोलेंगे, तो दिल की बातें सुन करके दिमाग से समझिएगा और उनके दिल की कर दीजिएगा। एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में स्थिति अच्छी रहेगी, पार्टनर से प्यार मिलेगा, बहुत ही रोमांस होगा, दूर की यात्रा हो सकती है एक दूसरे के साथ में, ये स्थिति है। अब बात कर लेते हैं मकर राशि वालों की। मकर राशि वालों, अगर आप सिंगल हैं तो दोनों दिन किसी के लिए खर्चे करेंगे, किसी के लिए पागल हो जाएंगे, किसी के लिए बहुत इमोशनल हो जाएंगे, लेकिन बदले में कुछ नहीं मिलेगा। अगर आप किसी व्यक्ति को इम्प्रेस इसलिए कर रहे हैं कि उसके साथ सेक्स हो जाए, तो ऐसे ख्वाब आपके बिल्कुल पूरे नहीं होने वाले हैं। और 17 अगस्त को तो खास करके हो सकता है कि आप किसी सिंह राशि के व्यक्ति से बहुत अट्रैक्ट हों, बहुत ज़्यादा उसको बोल्ड देखें, बहुत सारी चीज़ें हों, और आपकी हो सकता है वीडियो कॉल पे उससे बात हो करके तो और ज़्यादा आपको उस अटैचमेंट बने, लेकिन उससे आगे की बातें करना शुरू करेंगे तो वो आपको ब्लॉक कर देगी या कर देगा, झगड़े वाद विवाद हो जाएंगे और वो आपको हो सकता है आपके बहुत सारे अरमान तोड़ दे। लव लाइफ में आज के दिन आपके पार्टनर आपके बहुत सारे अरमान तोड़ने वाले हैं, ब्रेकअप हो जाएगा ऑलमोस्ट, और अगर पैचअप हो गया फिर से इन्हीं दो दिनों में 17 अगस्त को, तो वो फिर ऐसी ऐसी बातें करेगा जिससे आपका दिल दुखेगा, बहुत परेशानी होगी आपको, और यहाँ पर बहुत ज़्यादा मूड खराब होने वाला है। नो कॉन्टैक्ट में भी स्थिति अच्छी नहीं दिखाई पड़ रही है। मैरिड लाइफ में खर्चे, विवाद और बहुत ज़्यादा धमकियाँ आपके पार्टनर के आपको सुनने को मिलेंगी। एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में आपके पार्टनर ही नहीं बल्कि आपके जो अपने हैं, जो जानते हैं आपके रिश्ते के बारे में, वो भी अब ये चाहते हैं कि रिश्ता अब खत्म कर दिया जाए, ये स्थिति है। अब बात कर लेते हैं कुंभ राशि वालों की। कुंभ राशि वालों, अगर आप सिंगल हैं तो आज का दिन आपके लिए सामान्य है। दोनों दिन वैसे सामान्य है, लेकिन 17 के शाम को कुछ अच्छा हो सकता है। लव लाइफ में पार्टनर कुछ बड़ी प्लानिंग करेगा और अपनी फैमिली से मिलवाने की कोशिश कर सकता है आपको, या फैमिली के बारे में कुछ विशेष बातें बताने वाला है। आज के दिन दिल से बहुत बातें करेगा आपका पार्टनर। नो कॉन्टैक्ट में है तो फिर से पैचअप की बात करने के लिए आपका पार्टनर का मैसेज आपको आ सकता है। मैरिड लाइफ में आपको पता चलेगा कि आपके पार्टनर अब आपको समझने लगे हैं, वो कई चीज़ों में आपका स्टैंड लेंगे, अपनी फैमिली को समझाएंगे, अपनी फैमिली से लड़ जाएंगे आपके लिए, जो आपको बड़ी ही खुशी की अनुभूति कराने वा-, कराने वाला समय रहेगा। 17 अगस्त को एक्स्ट्रा मैरिटल में आप दोनों की बदनामी हो सकती है, अगर एक दूसरे के लिए बहुत इमोशनल हैं तो विशेष रूप से, और अगर आपका पार्टनर कर्क राशि का तो वो आपको बदनाम कर सकता है, ऐसी स्थिति है। अब बात कर लेते हैं मीन राशि वालों की। मीन राशि वालों सिंगल हैं तो दोनों दिन लोग आपको इग्नोर करेंगे, और अगर पैसे के दम पर किसी को पाने की चाहत बना रखी है आपने और विशेष रूप से 17 अगस्त को ऐसा करते हैं तो आपको बहुत बुरी बेइज्जती भी सहनी पड़ सकती है। लव लाइफ में पार्टनर आपको ब्लॉक करेगा बार बार, किसी और के साथ डेट पर जा सकता है। आपको ब्लॉक करके वो किसी और के साथ में रेस्टोरेंट में खाना खा रहे होंगे और आप आंसू टपका रहे होंगे। नो कॉन्टैक्ट सिचुएशन में स्थिति बहुत ज़्यादा खराब दिखाई पड़ती है और मैरिड लाइफ में आपके पार्टनर को आपको आपकी कदर नहीं होगी, वो आपको इग्नोर करेंगे। इससे भी स्थितियां बहुत ज़्यादा खराब दिखाई पड़ती हैं। लेकिन अगर आप किसी चीज़ को लेकर जिद करते हुए बहुत ज़्यादा आपकी जिद बढ़ जाती है तो उनका हाथ भी उठ सकता है आपके ऊपर, उनकी बदतमीजी भी आपको सहनी पड़ सकती है। एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में आज के दिन जितना चुप रहें उतना आपके लिए अच्छा है, जितना बोलेंगे उतना आपका पार्टनर आपसे इरिटेट होगा, ये स्थिति है। दोस्तों, यह था 16 और 17 अगस्त का लव rashifal. अगर आपको यह लव rashifal पसंद आए इस वीडियो को लाइक शेयर कमेंट जरूर करें और चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर लें। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।